तो जैसा कि हमने पहली वीडियो में देखा कि सुपरफीशल मसल और डीप मसल में हमने पॉस्टे कंपार्टमेंट की मसल को बाट दिया है और टोटल 12 मसल हैं जिसमें से 7 सुपरफीशल है S for 7 and S for 7 मसल, S for superficial इतना यातर सकते हैं और डीप मसल हैं वो 5 है, तो टोटल कितनी होगी 12 तो अब हम पहले डिसकेस करेंगे सुपरफीशल मसल के बारे में तो यह देखिए to superficial मसल में जो हमारी पहली मसल थी वो क्या था उसका नाम। उसका नाम था brachioradialis उसका नाम था brachioradialis मुझी का यहां बात करें तॉ अप्रेडान मंतरी जी के लिए बोला जाता है कि प्रदान मंतरी मोहदी जी की कथनी और करनी में अंतर है यानि he is a paradoxical prime minister है ना तो शशी थरू की बड़ी famous किताब है paradoxical prime minister तो अगर आपने वो पढ़ी हो तो उसमें बताया गया है कि किस तरीके से मोधी जी के कथनी और कर्णी मंतर है तो ऐसे ही इस muscle को हम पढ़ते तो extension में दूटू इस औरिजिन एट्स नर्व सप्लाई क्योंकि सबसबीकों नर्व सब्सक्राइब कुए रिडियल लेकिन यह एक्ट्वल में पर एक्टरिस्टिक इसकी extension मुल्य है लेकिन एक्ट्वल में कराती क्या है यह फ्लेक्जन कराती है यह सबसे रदा इंपोर्टेंट बात ह जो आपको exam point of view से याद रखने को बच्चे टिकला गया जाते है तो एक्टेंशन पर पढ़ा था तो एक्टेंशन नहीं इसका function जो है वो है elbow पर flexion कराना ना के extension कराना the muscle is most visible when four armies half pronated and flexion at the elbow against registers यह हमें कब ज्यादा दिखेगी जब हम simple आप देखते हैं कि जब हम मसल जिसमें हम हैंड को जैसे अब यह जैसे आप देख सकते हैं कि यह अपनी कौन सी बोन हो गई यह अपनी बोन हो गई अपनी यह humorous ठीक है यह humorous हो गई और यह अपनी यह अपनी बोन हो गई यह अपनी रेडियस हो गई और यह इसका ओर इंसर्ट हो गई तो यह हमें कब ज्यादा विजिबल होगी according to theory the most visible when forearm is half pronated and flexing at the elbow against resistance. जब हाप में हम कोई भारी सामान उठाते हैं और उसको अपने chest की तरफ ले जाते हैं लेकिन वो सामान actual में भारी होना चाहिए जैसे dumbbell उठा रहे हैं जिम के अंदर तो तब ये position जो है तब ये ज़्यादा visible होती है. इन डिश्टल फोरान, the radial artery and nerve are sandwich between the brachio radialis and deep flexor muscles. डिश्टल फोरान यहाँ पर, यह कौँ से डिश्टल फोरान यह proximal हो गई और यह वाला अंद कौँ सा हो गई है डिश्टल तो फोरान के डिश्टल पार्ट में जो radial artery है और radial nerve है. वो sandwich बन जाता है उसका किस्म है brachio radialis muscle और जो deep flexor muscles है. अभी हम exchange से पढ़ रहा है, deep flexors हम नहीं पढ़ रही. जब हम anterior compartment पढ़ेंगे तब हमें समझने आएगा कि deep flexors क्या होते हैं. तो अभी के लिए बस्याद कर लिए कि deep flexor muscles और brachio radialis के बीच में यह sandwich के vein हो यह आपकी nerve हो गई blue वाली. तो यह बीच में क्या बन गया? sandwich बन गया. तो यह इस तरीके से का arrangement है. अब हम detail में अगर बात करें इसके attachment की जैसा कि हमें हर एक मिसल का attachment पढ़ना है तो इसका attachment में लिखा हुआ है it originate from the proximal aspect of the lateral supracondyler ridge of the humerus and attached to the distal end of the radius यानी lateral supracondyler ridge of the humerus आपको पता है supracondyler region होता है humerus पर हमने bones में पढ़ाया था उसकी जो ridge होती है उसका जो यह केनारा होता है यहाँ से इसका origin होता है और इसका attachment इसका distal insertion कहाँ पर होता है distal end of the radius यहाँ पर आप देख सकते हैं just before the radial styloid process styloid process क्या होती है यह extension है यह triangular इसको styloid process बोलते हैं इसके लिए आप radius अवाली वीडियो देखिए bone वाली तो आपको ज़्यादा क्लियर होता है styloid process क्या तो styloid process just before इसका insertion होता है तो यहाँ से इसका origin हो रहा है और यहाँ से इस पर insertion हो रहा है दोनों चीज़े याद हो गई हमारे यहाँ से origin हो रहा है यहाँ से insertion हो रहा है अब इसके action की बात करते हैं वही काम क्या करता है तो काम तो मैंने पहली बता दिया कि इसका नाम और काम दोनों अलग अलग है तो यह स्की डेटेल हैं तो अगर लिखने के लिए तो अब लिख भी सकते हैं तो यह वो रान को मैंने डाइगरम में बनाया है इसका डौसल और दॉर्सल माने पॉस्टीर और वेंटरल माने एंटीजर यह आपको क्लियर है तो यह सारी बात होगी ब्रेक्यो रेडियलिस के रिगार्डिब तो हमारी एक मसल कम्प्लीट होती है सूपरफिशल कमपार्टमेंट की थेनिष्ट रेकियोख रेडियलिस अब बात करते हैं दूसरी मसली 능रूसरे savvy मसल का नाम है एकस्टेंसर कारपाई रेजलिस लॉंगर्ड और चौंप्र nor provided इसकी दो ग्यार्टे के बिए एक लॉंगर्ड ब्रेविस सथा अध्यादा रेडियाल इस आर सिच्गूेटेटल असपेक्ट आफ पास्टीरियर फोरान पॉस्टीरिय फोरान के लेटल आसपेक्ट पर यह देखिए कि देखिये इसकी थिकनेस के वल सूपर फिश यह कौन सी वने यह रेडियस है यह लमना है यह humorous है तो देखिए अब radius के मतलब radius के upper segment पर यह थिक होती है और इसके बाद यह इसका जो tendon है वो थिन होता चला जाता है और कहां पर जाके insert हो जाता है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इसका function क्या होगा एक्सटेंशन कारपाई रेडियालिस तो यहां पर इसका function क्या होगा यह जो movement हो रहा है मेरी रिस्ट का यह किस वज़ा से हो रहा है इसी मसल की वज़ा से हो रहा है दू टू देर पोजिशन दे आर एबल टू प्रोड्यूस एब्डक्शन एस वेल एस extension ओफ रिस्ट तो देखिए यह हुआ extension और यह हुआ abduction देखिए ठीक है यह abduct हो गया यह abduction हो गया और यह extension हो गया यह और यह extension हो गया यह दोनों function कुंका रहा है एक्सटेंसर कारपाई रेडियलेस और यह दो इसके हैड होते हैं एक लॉंगस और एक ब्रैविस attachment extensor कारपाई रेडियलेस लोंगस और इजनेट फ्रम दा सुप्रा कॉंडाइलर रिज वाइल दा एक्सटेंसर कारपाई रेडियलेस ब्रैविस और इजनेट फ्रम दा लेटरल एपी कॉंडाइल तो यह सबसे बड़ा एपी कॉंडाइल से और जिनेट होती है क्योंगि मैंने बताया था कि साथ मैंसे चार मसल्स का ओर इजनेटरल एपी कॉंडाइल से होता है और उसमें चार के नाम थे मैं फिर रिपीट कर रहा हूं उन चार के नाम थे एक्स्टेंसर कारपाई रेडियलिस ब्रेविस एक्स्टेंसर कारपाई अलनेरिस एक्स्टेंसर डिजिटोरम एंड एक्स्टेंसर डिजिटाई मिनिमल यह चार ऐसी थी जिनका ओरिजिन कहां से हो रहा था लेटरल एपी कॉंडाइल से कहां से हो रहा था लेटरल एपी यह brevis का diagram है और देखिए दोनों में difference भी आपको समझ में आएगा यहाँ पर मैंने जो origin दिखा है कहां से दिखा है? ridge से यह जो line दिख रहे हैं यहाँ से जबकि यहाँ सीधा कहां से origin हो रहा है सीधा का सीधा origin हो रहा है आपके lateral epicondyle से और यह middle portion में जाके ठिक है जबकि आपको पता है जो longest थी वो कहां पर थी superior portion में ठिक थी उसके बाद उसका लिगा में उसका tendon जो था वो थिन होता चला गया था लेकिन यह middle portion में यानि radius radius के middle portion में इसमें ठिकनेस होती है और इसका insertion भी कहां पर होता है second metacarpal पर नहीं second नहीं sorry one two three तो brevis brevis में याद रखिए brevis में यह इस तरीके से मनता है तो इसका याद रखिए कि यह इसका जो insertion होता है brevis का कहां होता है three पर यानि third metacarpal पर और जो longest है longest में क्या है longest का होता है second पर clear तो the tendon attached to the metacarpal bones second and third तो उनों की बात similar लिख दी है action क्या है action मैंने बता दिया it extend and abduct the wrist क्योंकि कारपाई word आ है तो इसका function कहाँ पर होगा wrist पर और अगर nerve supply की बात करें तो nerve supply इसकी भी कैसी होगी radial nerve supply तो extend से करपाई radialis और लोंगस और ब्रेविस में आपको difference पता चल गया है कि लोंगस को लोंग के बोलने क्योंकि ब्रेविस के मुकाबले थोड़ी लंबी है प्लस इसका जो origin हो रहा है वो कहां से होता है जबके ब्रेविस का origin कहां से होता है लेटरल एपी कॉनडाइल से मैंने फिर फिर रेपीट कर रहा हूं साथ मसल में से चार क Is Longus, Extensor Carpyradialis Brevis, अब हमारी जो फोर्थ मसल है, उसका नाम है Extensor Digitorum, मैंना अभी बताता है, इसका भी origin कहां से हो रहा है, आप देख सकते हैं, इसका origin कहां से हो रहा है, इसका origin भी कहां से हो रहा है, लेटरल एपी कॉंडाइल से और लेटरल एपी कॉंडाइल से इसका ओरिजिन हो रहा है लेकिन इसका इंसर्शन कहां हो रहा है यह सबसे ज़्यादे इंपोर्टेंट बात है इसका इंसर्शन हो रहा है फैलिंजस पर यह देखो यह देखो यह देखो अर यह दिकूआ फैलें जिस तो देखिए यहां ग्या थि यह ग्या था मैटास का अर्जाय कर् пор और ये क्या है झार जीफ प्रॉग्जिमल मिडिल डिस्टल फैलेंजिस को तीन होती है और थम में कितनी होती है दो होती है तो यह क्या है फैलेंजिस तो आप देखिए सकते हैं कि इसका एक्स्टेंसर डिजिटोरम तो एक्स्टेंसर डिजिटोरम के अगर मैं बात करूं तो एक्स्टेंसर डिजिटोर और चलाव हम एक्सटन करवाएंगे इस तरीके से तो ये एक्स्टेंशन जो करा रहे है तो ये लिन, Σिएटेंटन किसको है एक्स्टेंशन, डिटेंटन, क即 예 टेंडन, के ये टेंडन, विजी बल उते हैं हमें और यह बहुत मैं इसको टच करें हैं तो यह पूरे फिंगर तक जाते हैं ठीक है अटेच्मेंट के अगर मैं बात करूं तो इट ओरिजिनेट फ्रॉम दे लेटर लेटर लेपी कॉंडल के लियर है तेंडन कंटीनूस इंटु दे डिश्टल पाइट फॉरान वेर इट स्प्लिट्स एक्ष्टेंट दंडियल फॉर फिंगर्स एट एंट आईपी जोंट बैट करा पर फेलिंजिल तो यहां तक तक तो बैटा करते मैं अघ्टेंशन यह वाला एक्ष्टेंशन यह कौन करा रहा है एक्सटेंशर डिजिटोरम साथ में अगर मैं इसकी बात करूं ओर ओर ऑल्य आए यह वी कौन करा रहा है extensor digital सॉपरफीशल ब्रांच औरीप ब्रांच तो यहां पर आपको याद रखना है कि सुपरफीश्यसल ब्रांच तो य है इस इस तरी गsem सकते हैं इसको मैं इसमें अगर डाइगराम में देखे तो इसमें लिखा भी हुआ है देखे इट इंसर्ट इंटु दा लेटरल एंड डॉर्सल सर्फेस और यह लेटरल हो गया तो इस तरीके से ऐसे इसको टिया को कवल रखती जरही लेटर सर्फेस पर और सुपीर टर्स ऐस worn रखती और इस तरीके से इंजर्ट इएं नो पर और इसके पीछे क्या होगा यहां पर होगी आपकी मेटागार पर ठीक है तो यह हो गया इसका रिंग्मेंट इट यहां पर यह क्या कर आईगी मिलेगा कि यहां पर यह क्या कर आईगी फिंगर का एक्षिन इस बैलेंस बाइद लंब्राइकल्स एंट रोशाई यह दो मसल्स गुरूप होते हैं यह बाद में हम हैंड की इंटर्नल मसल्स हैं इनका ओर जिन कहां से होता है कारपल मेटा कारपल रीजिंसी होता है यह रेडियस अलनास के आसपास यह बाहर की किसी भी बोल से इ यह आप देखिए तो आप इसको इस तरीके से कराएंगे तो यह आपकी क्लोह हैं पॉजिशन ही होती है पंजे टाइब कर रहना तो यह एक्स्टेंट हो गया फुली क्लोह हैंड ठीक है तो यो गया एक्षेंसर डिजिट ओरम कम्यूनिस या एक्स्टेंसर डिजिटूर डि म Ultraडूरλ इसके बाद आती है आपकी एक एक और मसल जिसका नाम है एकस्टेंसर MA B to D ноз जो है वो पर यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं कि स्का और इंगे इस का इंहार है आप अभी आपने पड़ाना एक्टेंसर डिटोरम वो चारों को एक्सेप्ट थंप थंप पर अटेच नहीं हो रहा था क्योंकि थंप के लिए अलंग मसल होती है उनको बलता पॉलिसे पॉलिसे समाने होता थंप तो जिस मसल के नाम में पॉलिसे आएगा तब वो थंप पर इसके एक्सेंसर डिटोरम कमिनिकल्स अब जैसे एक्सेंसर डिटोरम जा रही है तो यह सके मीडियल साइड पर होगी यह मसल ठीक अटेच्मेंट की बात करें तो इत ओरिजिनेट फॉन देलेटल एपकोंडाइल जैसा मैंने बता है कि साथ मैंसे चार मसल का और जिन कहा से होता है लेटल एपकोंडाइल से एट अटेच्टेंसर डिटोरम टेंडन एंटू सर्फेस एड बेस वर्स्ट फैलिक्स ओफिफ्त फिंग्र सूज्टों यह फिफ्ट फिंग्र की फस्ट फैलिक्स फास्ट्व स्थ जघ्सेंट फीर सेट्वीर्गी स्विलेंटल तु हो गी ए ठीक है अब आपकी अगली मसल जो आती है उसका नाम एमकी झोख सब्कास सब्सक्राइब को पर गहां तो यह देखे हैं कासे सब्सक्राइब करका पया इसका नियुक्त班 हुक्त लेटरल एपी कॉन डाइसे हो रहा है और इसका इंसर्शन कहा होता है इसका इंसर्शन होता है मेटा कारपल पर कौन से फिफ्ट मेटा कारपल पर यह हो गई फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ और यह फिफ्ट फिफ्ट मेटा कारपल पर इसका इंसर्शन होता है तो अगर हम इसकी बात करने हैं धाइक्स होसैं लोके Quinth and petit in the medial aspect of the Posterior forearm इसके medial aspect पर होगा Due to its position It is able to produce Eduction as well as extension of the wrist इसकी जो position है वो कहाँ पर है भई तो ये तो हो गई Radial position हो गई यहाँ पर तो ये क्या करा सकता है ये क्या करा सकता है addiction as well as extension of the wrist यह addiction हो गया ठीक है addiction हो गया और यह extension यह moment है यह कौन करा सकता है extensor, carpi, abnormis क्योंकि यह middle location में है यारी radius और अलना की बीच में इसकी muscle belly बेलेगी इसकी ठीकना है जो maximum कहा मिलेगी radius और अलना की बीच में action क्या है extension and addiction इसके बाद हमारी एक लास्ट मसल बचती है जिसको हम बोलते हैं एंकुनियस एंकुनियस के लिए आपको यहाद आ जाएगा एंकुनियस में देखे यह वाली मसल यह कॉर्णर पर है यहां पर कहा है यहां पर दूसरी मसल है ना यह हो wreckage जाती है झाले इसको हम अलग से जादा पहचान नहीं पाते हैं यहुद्ध शुंभी और करें दूसरी मसल अनुसरी व्यक्राइब हैर यह कॉणल्सु मसल है इसके साथ मर्च कर जाते हैं तो इसको हम अलग से ज़्यादा पहचान नहीं पाते जबके बहुत ध्यान से देखेंगे तो मसल फाइबर्स के और येंटेशन से हमें पता सब चल सकता है कि कौन सी एनकुनियस है तो इस ब्लैंड इस फाइबर सॉफ ट्राइसेप्स ब्रैकिया तो अरे अटेश्मनट के बात करूं तो इसका अटेश्मनट का है लेटरल एक्ट कॉन जाएगा ठीक है इसको बाद oligronal process आपको कहा मिलेगी elbow joint में मिल जाएगी oligronal process आपके किसमें लगी रहती है radius में या अलना में अलना के पास होती है oligronal process इसके बाद आपके action क्या है it extend and stabilize the elbow joint it abduct the alna during pronation of the forearm abduction कराती है किसका alna का during pronation of the forearm और इसकी nerve supply गया है यह भी radial nerve से supply होता है तो इस तरीके से हमारी सारी superficial muscle हो गई अब next video के हम देखेंगे deep muscles of the posterior compartment of the forearm